तो ये वेज मोमोज़ बनाने के लिए हम लेंगे एक बाउल में पानी और उसमें हम डालेंगे सोया चंक्स। तो पहले हम पानी ले लेते हैं, बहुत थोड़ा ही पानी लिया है मैंने, लगभग एक ग्लास के आसपास, और फिर हम डाल देंगे पंद्रह से बीस सोया चंक्स। इनको हम बॉयल कर लेंगे। जो इसमें अगर ज़्यादा दिन तक सोया चंक्स रखे रहते हैं तो इसमें एक्स्ट्रा स्मेल वगैरह आ जाती है, तो वो बिल्कुल निकल जाएगी। तो बॉयल करना इसीलिए ज़रूरी है, अदरवाइज़ आप ऐसे भी पानी में सोक करके रख दें और इनको निचोड़ कर यूज़ कर सकते हैं। अब हम लेंगे एक पैन, पैन में थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डालेंगे और इसमें कुछ चीज़ें डालेंगे। तो मैंने एक चम्मच भरकर ज़ीरा ऐड कर दिया है, इसको थोड़ा सा क्रैकल होने देंगे, तो इस तरह से हिला चला देंगे। तो वेज मोमोज़ बना रहे हैं तो इसके लिए हम सब्जियां मनचाही ले लेंगे। तो फ़िलहाल मैंने बीन्स इसमें ऐड कर दिया है और कैप्सिकम डाल दिया है। आप क्वांटिटी अपने हिसाब से सेट कर लें, फ़िलहाल जितना आपको दिखा रहे हैं उस हिसाब से मैं आप बनाएंगे तो मेज़रमेंट चीज़ों का अच्छा रहेगा। तो इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हम डालेंगे दो इसमें हमने हरी मिर्चें फ़ाइन चॉप करके डाल दी हैं और एक टमाटर मीडियम साइज़ का था, इसको भी मैंने फ़ाइन चॉप कर लिया है और इसमें हम डाल देंगे। जब थोड़ा थोड़ा सा पानी इनका डिज़ोल्व हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे कैबेज़, यानी बंद गोभी थोड़ा भरकर हम डालेंगे। ज़्यादा बंद गोभी होती है तभी टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। इन सब्जियों को हम हाई फ्लेम पर ही कुक करेंगे क्योंकि ये सब्जियां पानी काफ़ी सारा छोड़ती हैं, तो इसके लिए हमें इन्हें हाई फ्लेम पर ही कुक करना है। इसके बाद हम इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड कर देंगे। तो इसके लिए मैं डालूँगी इसमें आधा चम्मच भुने ज़ीरे का पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे और आधा चम्मच ही हम इसमें साल्ट ऐड करेंगे क्योंकि साल्ट बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। और आप इस टाइम पर चाहें तो आमचूर पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं या नींबू का रस भी डाल सकते हैं आप, अगर आप खट्टा पसंद करते हैं तो। तो ये देखिए हमारे सोया चंक्स अच्छे से सोक हो चुकी हैं और ये ठंडी भी हो चुकी हैं। तो इनको इस तरह से पानी हम इनका स्क्वीज़ कर लेंगे, हाथों से निचोड़ लेंगे। तो सारी की सारी हम सोया चंक्स इस तरह से पानी निचोड़ कर बाहर निकाल लेंगे और मिक्सर में डालकर हम इनको हम ग्राइंड कर लेंगे। तो जब सोया चंक्स हमारे ग्राइंड हो जाएंगे तो हमने जो सब्जियां कुक करके रखी हुई हैं हम उसमें ऐड कर देंगे। तो ये देखिए हमारे सोया चंक्स ग्राइंड हो चुके हैं और इसमें मैंने ऐड कर दिया है। अब तीन से चार मिनट इनको हम अच्छे से फिर फ्राई करेंगे, जिससे कि इसका जो कच्चापन है बिल्कुल ही निकल जाएगा। फ्राई करने के बाद हम इनको थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे एक साइड पर और एक टमाटर लेंगे मीडियम साइज़ का, इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे। अगर आपके पास ग्रिल नहीं है तो आप इस तरह से गैस पर डायरेक्ट भी भून सकते हैं और भूनने से आपका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो अभी हम इसको भूनने के बाद एक लहसुन का साबुत गांठ लेंगे, उसको भी हम भून लेंगे। अगर आप इसकी जवे लेंगे तो फिर आपको भूनने में दिक्कत होगी। तो इस तरह से मैंने लहसुन भी भून लिया है, अब इनको हम छील लेंगे। तो ये देखिए बहुत आसानी से टमाटर का छिलका उतर रहा है। तो आप इसको अगर भून कर यूज़ करते हैं ना तो टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। और इसी तरह से हम लहसुन को भी छील लेंगे।
तो मोमोज़ की चटनी बनाने के लिए हमने लहसुन और टमाटर को भून लिया है। अगर इस तरीके से आप टमाटर और लहसुन पीस कर बनाते हैं भून कर चटनी मोमोज़ की, तो बहुत ज़्यादा ही डिफरेंट टेस्ट आएगा आपका। और इसमें मैं किसी कलर वगैरह का यूज़ नहीं करूँगी। अगर आप चाहें कलर यूज़ करना चाहें तो फिर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं। फ़िलहाल इसमें मैंने आधा चम्मच नमक ऐड कर दिया है, आधा चम्मच ज़ीरा ऐड कर दिया है और तीन साबुत लाल मिर्च ऐड कर दी हैं। अगर साबुत लाल मिर्चों को भी आप थोड़ा सा पैन में भून कर डालते हैं तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये देखिए काफ़ी थिक सी चटनी हमारी तैयार हो गई थी। तो इसमें मैंने थोड़ा सा मिक्सर के जार को खंगाल कर पानी ऐड कर दिया है। तो काफ़ी अच्छी कंसिस्टेंसी आ चुकी है। और इधर ये देखिए स्टफिंग भी ठंडी हो गई है और इसमें थोड़ा सा हमने गार्निशिंग के लिए हरा धनिया ऐड कर दिया है। अब इधर हम डो सेट कर लेते हैं। तो एक कप मैदा हम ले रहे हैं, इसमें थोड़ा सा हम नमक ऐड कर देंगे। इनको अच्छे से हम सूखा ही मिला देंगे। अगर आप मैदे में नमक ना ऐड करना चाहें तो कोई दिक्कत नहीं है, आप ना ऐड करें। तो चलिए हम फ़िलहाल डो सेट कर लेते हैं। और आप चाहें तो मैदा और आटा दोनों आधा आधा मिलाकर भी ले सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और कोई फ़र्क भी नहीं आएगा हमारा। तो ये देखिए फ़िलहाल हम डो लगा लेते हैं। तो अब इसको हमें हाथ से मिक्स करना पड़ेगा। तो इस तरह से हम हाथों से इसको मिक्स कर लेंगे डो को अपने, और थोड़ा सा हम सेट होने के लिए इसको हम रख देंगे। पंद्रह मिनट के लिए इसको ढक कर रख देंगे तो डो हमारा काफ़ी अच्छा सेट हो जाएगा। तो पंद्रह से बीस मिनट बाद हमने डो को देखा है, चेक किया है, तो काफ़ी अच्छा सा हमारा सॉफ्ट सा डो लगकर तैयार हो गया है। तो अब हम इसमें छोटे-छोटे से पोर्शन निकाल लेंगे, बहुत छोटी-छोटी सी लोइयाँ निकालेंगे, क्योंकि आपने मोमोज़ तो कई बार बाहर खाए ही होंगे, तो बहुत हल्की लेयर होती है, बहुत मोटे नहीं होते हैं। तो एक लोई हम लेंगे इस तरह से और इसको हम बेलन से बेल लेंगे। अगर चिपक रहा है तो इस पर थोड़ा सा सूखा आटा या मैदा हम डस्ट कर लेंगे, जिससे कि चिपकना बंद हो जाएगा। तो ये देखिए हमने ये पतली सी पूड़ी बेल ली है। अब इसमें हम स्टफिंग रखेंगे। स्टफिंग इतनी रखनी है जितनी कि आसानी से आ जाए और हमारा मोमोज़ खुला ना रहे, बंद हो जाए। अगर ये खुले भी रहेंगे थोड़ा सा, कई सारे डिज़ाइन बनकर तैयार होते हैं मोमोज़ के, अगर थोड़ा सा खुले भी रहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, वो अच्छे लगते हैं, क्योंकि स्टीम ही करना है हमें, पानी पानी में उबालना नहीं है। तो ये देखिए हम इनको इस तरह से चुन्नट डालेंगे, जैसे वो प्लेटें नहीं पड़ती हैं साड़ी में, उस तरह से ही इनको हम पकड़ कर प्लेटें बनाएंगे। और बहुत आसान है ये बनाना, बहुत अच्छे से बहुत इजीली बनकर तैयार हो जाते हैं और टेस्ट तो बहुत लाजवाब आया है। एक बार आप इस तरीके से बनाकर ज़रूर देखें। तो ये देखिए एक हमारा बनकर तैयार हो गया है। अभी हम दूसरा भी आपको बनाकर दिखा देते हैं, दूसरा डिज़ाइन। तो ये देखिए फ़िलहाल हमने दो मोमोज़ बनाकर रेडी कर लिए हैं। अभी हम दूसरा डिज़ाइन बनाकर तैयार कर रहे हैं। तो इसमें स्टफिंग हम रख लेते हैं। तो जितनी स्टफिंग आसानी से आ जाएगी उतनी ही स्टफिंग हम इसमें रखकर तैयार करेंगे।
तो ये देखिए थोड़ा सा चुन्नट हम इसमें लगाएंगे। तो हमने ये चार चुन्नट इसमें हमने डाली हैं, यानी प्लेटें हमने चार डाली हैं। और इस तरह से हम उठाकर इसको बंद कर देंगे। तो बिल्कुल लीफ स्टाइल बनकर तैयार हुआ है ये मोमोज़, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है देखने में। तो चाहे आप किसी भी तरीके का डिज़ाइन बनाना तो आप बना सकते हैं। तो ये देखिए एक कप मैदे में दस मोमोज़ बनकर तैयार हुए हैं और काफ़ी अच्छे साइज़ के हैं ये मोमोज़। आपको हो सकता है वीडियो में छोटे लग रहे हों, लेकिन काफ़ी अच्छे साइज़ के मोमोज़ बनकर तैयार हुए हैं। तो अब उसी पैन में हम लेंगे पानी। पानी बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, थोड़ा ये मान के चलिए एक लीटर के आसपास पानी हमने लिया है। तो स्टैंड मैंने लगाया था तो काफ़ी ऊंचा लग रहा है और जिससे कि हमारा ऊपर कवर करने वाला ढक्कन बंद नहीं हो पाएगा। तो इसके लिए हम अभी आपको दूसरा तरीका दिखाते हैं। तो ये मेरे पास मेटल का एक कड़ा पड़ा हुआ है, उसको मैंने रख लिया है पानी में और ये हमने प्लेट को ग्रीस कर लिया है थोड़ा सा और इसके ऊपर हम मोमोज़ सारे सेट कर देंगे। तो थोड़ा सा अरेंज करना होगा, सारे मोमोज़ हम एक साथ में ही रखेंगे और लिड से कवर कर देंगे। तो काफ़ी सारा बॉयल आ रहा है इसमें पानी में और इनको हमें पंद्रह से सत्रह मिनट कुक करना है। तो मैंने बीच में चेक किया तो काफ़ी दिखने में कच्चे कच्चे से ही लग रहे थे। तो अब ये देखिए सत्रह से अट्ठारह मिनट हो चुके हैं और ये एकदम अच्छे से कुक हो चुके हैं। तो अब हम इनको बाहर निकाल लेंगे। तो इस तरह से नाइफ़ से आप इनको निकाल लें, बहुत आसानी से ये निकल कर तैयार हो जाते हैं। चूँकि मैंने ग्रीस भी किया था प्लेट को तो आसानी से ये निकल कर तैयार हो गए हैं। तो चटनी भी बहुत बढ़िया सी यमी सी तैयार हुई है। कलर भले ही नहीं आया है, लेकिन चटनी टेस्ट में बहुत ज़्यादा ही लाजवाब बनकर तैयार हुई है। तो आप इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाएं। अगर आपको चटनी में कलर चाहिए तो आप कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुए हमारे मोमोज़। तो दोस्तों रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।